अब यह रानी अच्छे से सो चुकी है लेड गई है अपने अच्छे से दबा दिया है चारो तरफ बहुत ठंडी पड़ रहे हैं न रात में हम तीन बलब जला के सोते हैं और यह रानी उड़ती है नहीं सुबह उठेगी अपना मूभी नहीं खोलती है रात में सुबह उठेगी और हम जा रहां यहां सोने वेरी गोड मॉनिंग अलव यू अब दिखो यह रानी सो रही है अब हम खोलने जा रहे हैं गेट खोलेंगे जगने के बाद देखो यह कहां जाती है दूप कितनी तीज है अब यह सो रही है टाइम हो रहा है साड़े नौ कितना साड़े नौ हो रहा है अब यह उठी नहीं देखते हैं कब उठती हैं हुआ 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 है टाइम हो रहा है दस बजने वाला है और यह भी तो रही है अब इसको हम पुठाते हैं माई दस बचे तो हम बेशोके उठे हैं और यह भी उठेगी ओए दी जी गुड मोनिंग गुड मोनिंग चलो चलो बाहत चलो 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 जी हुआ हुआ है उधर बन रहे खाना यह हो गई सुबा अच्छे आराम से बाठी है दूप में देखो सुबा हो गई, कुकर के सेटी भी लग गई ये है सुबा की बड़िःा बड़िःा धूप अच्छी अच्छी धूप सुबा सुबा बहुत ही मनोरम द्रश्य देखने को मिलता है गाउ में बहुत अच्छी धूप निकलती है चिडिय चहकती है चूइं चूइं और ये देखो बैठी है रानी आराम से अब देखते हैं ये कहां जाती है इनकी पूरी वीडियो आज हम बनाने वाले हैं अदा गंटा की ये बने ये एक गंटा की ये दो गंटा की लेकिन हम इनके साथ साथ पूरी वीडियो आज बनाने वाले हैं सुबह उटने के बाद कहां जाती है क्या करती है अपने पाँ को देख रहे हैं अपने आपको देख रहे हैं जैसे गाओं के लोग होते हैं ना सुबह उटने के पास सबसे पहले क्या करते हैं सीसा में अपना चेहरा देखते हैं कंगी करते हैं फिर उसके बाद निकलते हैं बाहर फिर उसके बाद ये उसी तरह रानी भी है कि सुबह उठी अराम से बैठी है अपने आपको देख रही है कि काम देख रही है इतने ध्यान से क्या देख रही हूँ कि अब जा रही है कहीं घूमने अब यह कहां जाती है मुझे भी नहीं पता यह कहां जाएंगी कहां घूमेंगी चली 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 दीरे दीरे अब चली हैं बाहर वो है अपनी चांदनी और वो है लच्मी पीछे और वो है दामी लच्मी ओ लच्मी देखो धूब बहुत अच्छी निकली होई है सारे जानुवर बढ़िया धूप में खड़े हैं ठंडी का समय है तो धूप सबको अच्छी लगती है यह हमारे घर के मेंबर्स यह है दामिनी की मम्मी और यह है चांदनी की मम्मी और वो है चांदनी का लड़का है उसका तो नाम हमने नहीं रखा है लेकिन अब ये दीदी जी कहीं चल रही है इनको देखो बैठी ये है हमारी चंदनी ये जब छोटी सी थी तो बहुत अच्छी लगती थी बहुत अच्छी जैसे वो लच्छमी है न वैसे ही ये भी लगती थी पूरानी जा रही है घूमने अब देखते हैं यह कहां जाती है यह है कंडे कंडे मतलब उपले मम्मी गोबर का पाती रहती है यह इधर वो कंडे है और उधर है पैरा उपले बोलते है और यह है चूलहा मिट्टी के चूलहा यह है हमारे घर के सामने का पुरा नचारा पेंड है पोधे भी है और अब जा रही है यह रानी कहां गाउं घूमने यह यहां लगा है पैरा जो की कतर गया है यह है हमारे घर के बाहर का द्रश लोकेशन अब देखो यहां पर रानी बैठी है पैरा जो है वो पूरा कतम हुआ है यह वो बैठ गई जानवरों के बीच में रानी वो बैठी है दुकान के पास और यह सारे जानवर्स यह ऐसे लोग और ऐसे हमारे यहां का परिवेश यह ले जा रहे हैं इसको ले जा रहे हैं कहां यह है यह क्या बोलते हैं हमारे घर के पास में एनिमल्स हॉस्पिटल वहां ले जा रहे हैं जानवरों को गाओं के लोग गाओं का कल्चियर गाओं का परिवेश पाहिलारिया यह लिए लगावए नहीं देया थी है ना यह देखो यह हैं इनके फ्रेंट्स अरे हमारे लगी नाओं हाई तुम उधर जाओ रानी के पास जाओ यह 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 अंगडाईयां लेती हूं मैं जब जोर जोर से अब देखो यह हैं रानी और यह हैं बकरी और यह हैं पड़ावा यह देखो यह मार दी यह का कर रहे हैं अरी बापरी विजु है विजु है रानी का बैठा नहीं दीन रानी का जब यार एक तो गाओं की रानी जैसा नाम वैसा काम किसी ऐसे इंसान को अभी गर में बैठने नहीं दोगे तो उसको गुस्ता नहीं आएगी यह पूरे गाओं की रानी है हमारे गाओं की हमारा गाओं है रैवरेली डिस्ट इंडिया, स्टेड उत्तर प्देश, डेस्टिक रैबरेली, एक छोटा सा रैबरेली में विलेज है, खागी पूर सडवा डलमो रोड, खागी पूर सडवा है, तो वहां की रानी है, और उस सडवा में अगर रानी को कोई बैटने नहीं देता है, तो क्या करती है, आपको पत है, आपने तो पहले देखी लिया है, देखो, पॉपी के साथ खेलती है, और इसके सारे फ्रेंड होते हैं, ये देखो, अकरी, बकरी, अकरी, बकरी, मकरी, ककडी, डकडी, गया, भैसी, सब कुछ, अब देखो, ये दोनों की इतनी अच्छी जोड़ी है, ये पॉपी रहता यहां पर, इस घर में रहता है, तो हमारे घर जाता नहीं, जब जाता है तो हम दूदूद पिला देते हैं, और टॉमी जो है टॉमी रहता है इनके घर में, यह हैं हमाई भाउजी और भाउजी का तरवाई नहीं है, यानि पाइरा का तरवाईन तो यह बैठी है डिब आले है तिक फेत वेत गई रही हो यह पानी वानी प्यास लगी हुए तो पानी लेके चलती है टोमी इंका है इनका घर काफ़ी दूर है अब देखो दोनों कर रहे हैं क्या मस्ती दिन्ने दिन्ने बैठी है अरह हम से और वो देखो क्या करते हैं कुछ आता पता रहता है नहीं इनका तभी तो पूरे गाउं में घूमती रहती है अब देखो माइड इनका कहीं न कहीं चल रहा है हो सकता है बच्चों को खिलाने भी जाए कई रानी बोकरी खोली के आई वाए सरारत करके यह रानी वो बैठी है धोप में बड़िया धोप ले रही है अब देखो यह यहां बैठी है यह जो पाईरा कातरागा है यानि धान के जो पाउधे होते हैं उनको कतर के जानवर को खिलाते हैं तो यह जो पाईरा कातरागा है वो इनका दाखो रानी का कर रही है जैसे हम लोग भरी थे ना जैसे हम लोग बोरी में भरते हैं वैसे यह भर रही है मतलब बंदर तो होता ही नकल्ची है monkey is very mimicry animal इससे ज्यादा कोई भी जानवर नकलची नहीं होता है ये इनसान ही तो है इनसान भगवान एक ही होते है ये देखो काम करने में लगी पड़ी है ऐसे ही करती रहती है देखो कर रही है न कुछ न कुछ कर रही है ये देखो अब उठके चल दी कहीं जाएगी मुझे पता है कहीं जाएगी देखो ये अभी पता है क्या हुआ बकरियां के पास वाठी थी जब हम वहाँ से वीडियो बना के आ रहे थे वापस घर तो इसने बकरियों को खोल दिया था बकरियां होती है उसको खोल देती है गया होती है उसकी रसी खोल देती है गिरईयां बोलते हमारे हाँ रसी को गिरईयां ये बकरियां है इसके पास बैठेगी तो खोल देगी गईया होती है उनके रसी खोल देती है पढ़िया होती है हमारी दामिनी की रसी भी खोल दी थी ए वो गई रानी वो गई अब देखो ये कहां जाती है पूरा आज लाइफ दिखाने वाले हैं ये कहां जाती है क्या करती है गई अब उदर गई रोड की तरफ हम जा रहे हैं रोड की तरफ ये बैठा है पॉप्पी रानी कहा गई पता नहीं ये है पिल्लो अपना पिल्लो और रानी वो गई दूर बैठी है बैंक के पास सरकारी समिती है वहाँ पर मिलती है खाद तो वहाँ बैठी अभी चलेंगे वहाँ ये है रानी बैठी है सरकारी समिती के पास I mean यहाँ मिलती है खाद कैसे बैठी अब कुछ ना कुछ ये करेगी अब चले दिल नहीं लगा अब देखो कहा जाती है कहीं जाएगी जरूर ये गहुमती रहती है ये देखो ये बैठी है हरियों के दुकान के पास अब इसके बाद देखते हैं कहां जाती है मतलब पूरे गाउं में घुमते रहते हैं यह जैसे है नहीं पूरे गाउं का परिवेश यह देखा अभी यह दुक है हर्यों की सौप थी यहां डिबा खोलने जा रही थी हम आगा है फिर इसको भगा आए क्योंकि हम वीडियो पना रहे हैं तो हमें भगाना पड़ेगा न अगर यह सरारत करते हैं यह सड़वा हमारे गाउं का नाम है सड़वा की रानी और यही थम मेल हम लगाने वाले हैं सड़वा की रानी पूरे गाउं में राज करती है ठीक सड़वा गाउं का नाम खागीपूर सड़वा लेकिन बोलते हैं सड़वा एक काम करते हैं यह अभी घूम रही है हम जाते हैं घर क्योंकि इसकी वीडियो बनाएंगे तो पूरा दिन इसकी वीडियो ही बनेगी यह पूरा दिन गोमती रहते हैं आईसे ही ठीक अब हमारे पास ज्यादा टाइम नहीं हम जाते हैं अपने घर मिलते आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिए बारत तमस्कार गुडबाई गुडबाई अब यह कहें गोमती ही रहेगी जा कि अपने ही